नमस्कार, Bihari news में आपका बहुत स्वागत है। रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे पटना हाई कोर्ट और सहारा इंडिया परिवार को लेकर हुए इस पूरे कार्रवाई को लेकर। हर कोई चाहता है कि वह अपनी कमाई का एक हिस्सा वह भविष्य के लिए रखे ताकि बुरे दिनों में वह उसका साथ दे। लेकिन किसी ने यह सोचा भी नहीं होगा कि हम जिस कंपनी को अपना पैसा दे रहे हैं वह आने वाले दिनों में उसे लौटाएगी ही नहीं। जी हाँ, सहारा इंडिया कंपनी पर इन दिनों देश के अलग अलग राज्यों में, ऐसे में पटना हाईकोर्ट में जो है सहारा इंडिया की विभिन्न स्कीमों में उपभोक्ताओं के जमा पैसे को भुगतान को लेकर याचिका दायर की गई है, जिसको लेकर पिछले दिनों सुनवाई करते हुए कोर्ट ने साफ तौर पर कहा है कि सत्ताईस अप्रैल तक जानकारी मांगी गई है पैसे को लेकर। इस दौरान कोर्ट ने सहारा से पूछा कि जनता का पैसा उन्हें किस तरह और कितने जल्दी जो है लौटाया जाएगा। साथ ही कोर्ट ने इस दौरान यह भी कहा कि अगर सत्ताईस अप्रैल तक में अगर कुछ नहीं बताया तो हाई कोर्ट आदेश पारित कर देगी। यानी कि सत्ताईस अप्रैल को सहारा इंडिया परिवार को लेकर और जिस तरह से करेंगे जिनकी मैच्योरिटी पूरी हो गई है उनको पैसा अगर सहारा नहीं लौटा रहा है तो इसको लेकर जो है पटना हाई कोर्ट कोई बड़ा आदेश जारी कर सकता है। इस दौरान वकील ने कोर्ट को बताया कि अदालत में दो हज़ार से भी ज़्यादा हस्तक्षेप याचिका दायर की गई है। बता दें कि इस दौरान वकील ने यह भी बताया कि सहारा के कई स्कीमों में लोगों का पैसा जमा है, लेकिन अवधि पूरा होने के बाद भी उन्हें पैसा नहीं लौटाया गया। ऐसे में कोर्ट ने अगली सुनवाई की तारीख सत्ताईस तारीख जो है वो मुकर्रर की है। इस दौरान न्यायाधीश संदीप कुमार की एकल पीठ ने प्रमोद कुमार सैनी ने जो है याचिका पर सुनवाई करते हुए कहा कि सत्ताईस अप्रैल तक अगर नहीं बताया जाता है कि हाई कोर्ट जो है पैसे को लेकर क्या कुछ किया जा रहा है तो हाई कोर्ट जो है उचित आदेश जारी कर सकती है। इससे पहले जब कोर्ट ने सहारा के अधिकारियों से पूछा था कि कब तक पैसा मिलेगा तो इसके जवाब में अधिकारियों ने कहा कि सेबी सौ करोड़ रुपया भी उन्हें दे देती है तो वे बिहार में अपने निवेशकों का पूरा पैसा लौटा देंगे। इसके बाद कोर्ट ने सेबी से यह कहा था कि दो कंपनियों के पैसे को छोड़कर बाकी पैसा सहारा को लौटा दें, लेकिन सेबी ऐसा नहीं कर रहा है। इस दौरान कोर्ट ने यह भी बताया कि सहारा इंडिया के दो स्कीम सहारा हाउसिंग और सहारा रियल एस्टेट में जमा किए गए पैसों का भुगतान करने के लिए अभी तक सुप्रीम कोर्ट का कोई आदेश नहीं आया है। साथ ही साथ कोर्ट ने यह भी कहा कि अगली सुनवाई तक पैसे के भुगतान को लेकर अपडेट बताएं। हालांकि बीस अप्रैल को पटना हाई कोर्ट में हुई सुनवाई के बाद विभिन्न स्कीमों में लगे पैसों के बारे में जानकारी ली गई। इस दौरान कोर्ट ने साफ साफ कहा कि सत्ताईस अप्रैल के फैसले के बाद कोर्ट कोई बड़ा फैसला ले सकता है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने सेबी से पैसे को लेकर स्पष्टीकरण मांगा था। सहारा के वकील उमेश प्रसाद ने कोर्ट को बताया कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के आलोक में सहारा समूह के तेईस हज़ार एक सौ इक्यानवे करोड़ सेबी के पास जमा है। कोर्ट में उमेश सिंह ने यह भी बताया कि इन राशियों पर ब्याज शुल्क के साथ यह राशि अब चौबीस हज़ार करोड़ रुपए से भी अधिक हो गई है। फिर सेबी की तरफ से सहारा के निवेशकों को बड़े हिस्से का भुगतान नहीं किया गया है, जो कि सहारा फंड का केवल एक ट्रस्टी है। ऐसे में उन्होंने यह भी कहा कि इसमें ना तो कोई कानूनी दिक्कत है और ना ही सुप्रीम कोर्ट का कोई आदेश है, जो कि सेबी को सहारा निवेशकों को पैसा लौटाने से कौन रोकता है। ऐसे में अब एक बात समझ में आ रही है कि जिसमें यह है कि सहारा का पैसा सेबी के पास जमा है और सेबी यह पैसा सहारा को नहीं दे रही है। हालांकि अब यह पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट और कई राज्यों के हाई कोर्ट में भी चल रहा है, जिसमें कोर्ट की तरफ से जब यह पूछा जाता है कि सहारा यह पैसा कब देगी, तो सहारा की तरफ से यह कहा जाता है कि सेबी से जब पैसा मिलेगा तो हम अपने ग्राहकों को पैसा देंगे। ऐसे में अब देखना है कि इन गरीबों का क्या होगा जो अपनी कमाई का एक बड़ा हिस्सा भविष्य को ध्यान में रखते हुए रखते हैं, लेकिन अब सहारा कंपनी भी आखिर में इन गरीबों के लिए बेसहारा हो गई है। ऐसे में आपको क्या लगता है कि पटना हाई कोर्ट सहारा के जो ग्राहक हैं, निवेशक हैं, उनका पैसा कितनी जल्दी लौटा पाएगा? बिहार और बिहार से जुड़े हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।